योगी बाबा सुना मोरी दुखवा कैसे मिली नौकरिया ना।
अनुप्रिया पटेल लाचार बा। यूपी में पिछड़े दलितों के नेता लाचार बा। यूपी में केशव प्रसाद मौर्य लाचार बा। यूपी में
माननीय अनुप्रिया पटेल जी को साथ देने का मन कर रहा है कि आप हमारे बिरादरी के नाम पर कलंक हो।
जी सर, मेरे दो बच्चे हैं और वो भी देखते हैं, कहते हैं मम्मी आपके साथ में ऐसा हो रहा है तो हमारे साथ क्या होगा, हम क्या करेंगे पढ़ के, हमको भी कोई नौकरी नहीं मिलने वाली।
मेरे बच्चों को मैंने मायके में छोड़ा है, कितने दिनों तक छोड़ूं ये नहीं समझ में आ रहा है। कब सारी बहनों की यही सवाल है कि कब तक बच्चों को कहाँ कहाँ छोड़ा जाए।
लाठी खाई के दिनवा बीतल कैसे बीती अब रतिया ना।
बच्चा मेरा कहता है कि मम्मा आप हमसे कहती हैं पढ़िए पढ़िए पढ़िए, हम क्यों पढ़ें जब आप इतना मेहनत की आपको जॉब नहीं मिल रहा है तो हम लोग को क्या मिलेगा, क्यों हम पढ़ने जाएं।
पिछड़े दलित के नेता सोवे अड़सठ सौ के शिक्षक रोवे।
कल हम लोग वहाँ भाजपा कार्यालय पे गए थे अपनी मांग के लिए। मेरा पैर देखिए सर, इतनी बुरी तरीके से कुचला गया है।
आरक्षण क चोरी कैला कैसे मिली नौकरिया ना।
सिर्फ सिर्फ हम लोग के साथ अन्याय ही हो रहा है, बर्बरता के साथ हम लोग को घसीटा जा रहा है, मारा जा रहा है। यहाँ का प्रशासन, यहाँ के नेता, यहाँ के मंत्री सब के सब करप्ट हैं। आज हम लोग गए थे केशव प्रसाद मौर्य जी के यहाँ, हमारे सारे भाई बहन को इतना मारा गया है, इतना पीटा गया है।
माननीय अनुप्रिया बहन जी, ये लक्ष्मीकांत पटेल मिर्जापुर से बोल रहा है, इस कुर्मी समाज के नाम पे आपने वोट लिया है, उसकी हाय आपको लगे, उसकी इतनी हाय लगे।
वाह रे मेरे संदीप सिंह लोधी, जिस शिक्षा मंत्री पे आज गर्व होता था उस शिक्षा मंत्री के नाम पे आज मुझे आंसू आ रहे हैं कि आप इस परिस्थिति में हम लोगों को डाल दिए हैं कि आज हमें खुले आसमान पे रोने के सिवा सोने के सिवा कुछ नहीं बचा है।
अब चाहे मृत्यु हो चाहे जो भी हो जाए, लेकिन जब तक नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा तब तक हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। घर से हम लोग ये कसम खा के निकले हैं।
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. रात के तकरीबन 10 बज चुके हैं। मैं इको गार्डन में हूं। 526वां दिन है। जिस अड़सठ सौ को योगी सरकार मान चुकी है, लिस्ट निकाल चुकी है कि इनके नाम है उसमें, उसके बावजूद इनको नौकरी नहीं मिल पा रही है। कहाँ से हैं आप, क्या नाम है?
मेरा नाम गीता है और मैं अलीगढ़ से आई हूँ। सर हमको पाँच साल हो गई।
इस भर्ती को निकाले योगी जी को पाँच साल हो गई और योगी जी को हमने दोबारा से चुन लिया, मगर योगी जी ने हमको अभी तक नहीं चुना। उन्होंने अपने समाज के लोगों को हमारी जगह पर बैठा दिया और हमको तीन साल से दर दर की ठोकरा खाने के लिए भटक रहे हैं। वो समझते हैं कि उन्होंने, उनके समाज ने उनको मुख्यमंत्री बनाया है, मगर वो ये नहीं जानते कि हमने भी उनको मुख्यमंत्री बनाया है, हमारी वोट भी उनके लिए गई है। ये बात उनके समझ में क्यों नहीं आ रही है और हमें क्यों छोड़ दिया है मरने के लिए? तीन साल हो गए सर हमको, कितना भटके हैं हम, हमारे बच्चे।
अच्छा, बच, बच्चे होंगे आपके?
जी सर, मेरे दो बच्चे हैं और वो भी देखते हैं, कहते हैं मम्मी आपके साथ में ऐसा हो रहा है तो हमारे साथ क्या होगा, हम क्या करेंगे पढ़ के, हमको भी कोई नौकरी नहीं मिलने वाली।
छोटे छोटे बच्चे, घर परिवार, क्या हो रहा है?
हाँ सर, मेरे बच्चे दो बच्चे हैं, बच्चों को हम क्या बोलते हैं मायके में छोड़ के तब यहाँ आए सर। आज हफ्तों से, दो हफ्तों से हम लोग यहाँ पे हैं और मेरे बच्चे रो रो रहे हैं, फिर भी हम यहाँ धरने देने के लिए मजबूर हैं सर।
ये सरकार कितनी गूँगी बहरी हो चुकी है, इसका एक उदाहरण बताता हूँ, जरा कुछ बोलिए।
अरे क्या बोले, आवाज़ ही नहीं निकल रही है हमारी।
ये आवाज़ इसलिए नहीं निकल रही है क्योंकि इतना ज़्यादा चीखा और चिल्लाया जा चुका है सरकारों के सामने अपने हिस्से के लिए कि आवाज़ नहीं निकल रही है। ये इस बात का गवाह है कि सरकार कितनी गूँगी बहरी हो चुकी है। आप लोग कहाँ से हैं और क्या नाम है?
मेरा नाम संगीता बौद्ध। मैं देवरिया जी, मैं संगीत देवरिया से हूँ।
संगीता बौद्ध।
और सर, आज दो साल का, चार साल से हम लोग सड़कों पर भटक रहे हैं। कोई भी मंत्री विधायक यहाँ जब भी हम लोग जाते हैं तो जोगी जी अपने पुलिस से लाठी डंडा से पिटवाते हैं, सड़कों पर घसीटवाते हैं। इतने हमारे भाई बहनों को कितनी चोटें आती हैं, बहनों के कपड़े फट जाती हैं।
केशव मौर्य जी के यहाँ गए थे आप लोग, क्या हुआ?
केशव मौर्य जी के यहाँ गए तो वहाँ भी यही हुआ। हम लोगों को उठा के, हम लोगों को डेलीगेशन टीम को वहाँ बुला बुलाया गया चार लोगों को और बाकी हम लोगों को वहीं बस में भर कर और यही अघोषित जेल में यहाँ पर हम लोगों को भेज दिया गया।
इतनी सर्दी में कैसे यहाँ जीवन यापन हो पा रहा है?
वो तो आप देख रहे हैं कैमरे के सामने हम लोग की क्या हालत है कि अभी हम लोग अपने घरों में होते, आराम करते, अपने बिस्तरों में होते, लेकिन इस गवर्नमेंट ने हमें यहाँ मजबूर कर दिया है कि हम इतनी रात को भी इस खुले आसमान में ठंड को झेल रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं हमारी पीड़ा, कब मिलेगी नियुक्ति आप ही बताएँ।
माँ से बच्चा थोड़ी देर के लिए अलग होता है तो तकलीफ हो जाती है। बच्चे कहाँ हैं आपके?
मेरे बच्चों को मैंने मायके में छोड़ा है, कितने दिनों तक छोड़ूं ये नहीं समझ में आ रहा है, कब तक छोड़ना पड़ेगा। सबकी सारी बहनों की यही सवाल है कि कब तक बच्चों को कहाँ कहाँ छोड़ा जाए, कब मिलेगी नियुक्ति।
कुछ उम्मीद बची है?
सर अभी तो कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि हम लोग पाँच साल से प्रताड़ित हैं। और मैं आपके माध्यम से बस अपने योगी सरकार से ये पूछना चाहती हूँ कि आपने तो स्वयं माना था कि हम लोग के साथ विसंगति हुई है, तो अब आप उसका सूद कब लेंगे? हम लोग जब मर जाएँगे यहाँ पे, हम आज यहाँ पे आपके माध्यम से बस ये कहना चाहते हैं, हम अपने लिए नहीं आए हैं, बच्चा मेरा कहता है कि मम्मा आपने इतना मेहनत करके पढ़ा और आप हमसे कहती हैं पढ़िए पढ़िए पढ़िए, हम क्यों पढ़ें? जब आप इतना मेहनत की आपको जॉब नहीं मिल रहा है तो हम लोग को क्या मिलेगा, क्यों हम पढ़ने जाएं? अब हमको ये साबित करना है कि बेटा नहीं, आपको मेहनत करना है, तो कैसे साबित करें जब आज ये सरकार हम लोग की सुनी नहीं रही है? क्या करें, हम लोग को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए आज हम लोग को यहाँ पे बैठना पड़ा।
पढ़ने लिखने के बाद, लिस्ट में नाम आने के बाद, सब कुछ होने के बाद भी जब नौकरी नहीं मिल रही है तो ये बच्चों को क्या बताएं? बिल्कुल वाजिब सवाल है। एक भाई हमारे साथ में है, अभी सुन रहा था कि कुछ गीत आपने तैयार किया है, शब्दों में पिरोने की कोशिश की है, जरा National Janmat के दर्शकों को भी सुनवा दीजिए।
मेरा नाम कमलेश कुमार है, मैं माननीय मोदी जी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी से बिलोंग करता हूं। इस समय वहां पर देव दीपावली के लिए तैयारियां चल रही हैं, कल, कल लाखों दिए जलेंगे।
क्यों तो?
लेकिन मैं मोदी जी और योगी जी को यह बताना चाहता हूं कि आप घंटों घाटों पर तो दिया जलवा रहे हैं, लेकिन हम लोगों के घरों में अंधेरा है। बताइए, हम लोग घर छोड़कर अपना यहाँ पे बैठे हैं, हम लोगों के घर के माता पिता बीमार हैं, हाँ, कैसी हमारी हम लोगों की दिनचर्या है, आपको नहीं समझ में आ रहा है। और कल की बात बताएं, कल हम लोग भाजपा कार्यालय पर गए थे, हमारे हमको पुलिस ने अपने बूटों से मारा और हमको, हमको गिरा कर वहाँ पे गाड़ी पर से गिरा दिया गया। और यह देखिए मेरा रिपोर्ट, यहाँ पे लोकमान्य तिलक का और किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी का मेरा सीटी स्कैन और एमआरआई हुआ है वहाँ पर। हाँ, ऐसी स्थिति थी मेरी। हाँ, किसी तरह से मेरे भाइयों के सहयोग से, बहनों के सहयोग से मैं वहाँ पे जिंद, वहाँ से जिंदा बचकर आया हूँ, नहीं तो आज शायद मैं आप लोग आपके बीच में नहीं होता।
तो बनारस में इतना धार्मिक टूरिज्म बढ़ाया जा रहा है, उससे खुशी महसूस होनी चाहिए, नौकरी वोकरी क्या करेंगे?
खुशी तो बहुत है, लेकिन अगर हमारी माँ, हमारे पिताजी बेड पे पड़े हैं तो बताइए कैसी खुशी। हमारे पॉकेट में पैसे नहीं हैं, हाँ, हम कौन सी खुशी मनाएं। हमारी इत-, इतने भाई और इतने बहन यहाँ पे रात, रात में खुले आक-, आसमान के नीचे सोए हैं, बताइए हम कौन सा खुशी मनाएं। और अपने इसी मांग के लिए मैं योगी जी को के पास एक संदेश पर पहुंचाना चाहता हूं अपने गीत के माध्यम से, और वो मैं अभी आपके सामने सुना रहा हूं। योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, कैसे मिली नौकरिया ना। लाठी खाई के दिनवा बीतल, कैसे बीती अब रतिया ना। योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, कैसे कटी रतिया ना। 2022 में लिस्ट निकलल, शिक्षक बन के आस जगवल, कोर्ट के नाम पे भर्ती फसौल, कैसे मिली नौकरिया ना।
योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, कैसे मिली नौकरिया ना। भाग भाग के लइका आवे, इको गार्डन में धरना जगावे। भाग भाग के लइका आवे, इको गार्डन में धरना जगावे। गेट बंद करके जेल बनवला, कैसे मिली नौकरिया ना। योगी बाबा सुना मोर दुखवा, कैसे मिली नौकरिया ना। पिछड़े दलित के नेता सोवे, अड़सठ सौ के शिक्षक रोवे। आरक्षण क चोरी कैला, कैसे मिली नौकरिया ना। योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, कैसे मिली नौकरिया ना। योगी बाबा सुना मोरी दुखवा, कैसे मिली नौकरिया ना। बस सर, बस अब इसके सिवा हम कुछ नहीं करना चाहते हैं।
वो तथाकथित मेरिटधारी जो योग्यता का रोना रोते हैं, क्या ये योग्यता नहीं है? अंतर इतना है, इस योग्यता का इस्तेमाल होना चाहिए था राष्ट्र निर्माण की कविताएँ लिखने में, लेकिन लिखा कैसे जाएगा? जब मन के अंदर वेदना होगी तो स्वाभाविक तौर पर जब कलम चलेगी तो व्यक्ति अपने मन की वेदना ही लिखेगा। जितना ये लिखने में समय जाया किया है, वही बच्चों के हित में ये सारे शिक्षक काम में आ रहे होते। मगर अफसोस, मैं लगातार कवर कर रहा हूँ इस आंदोलन को, इस मुद्दे को। अपने नेताओं के पास जाते हैं, लाठियाँ फटकार के भगा दिया जाता है, किसी को पीट दिया जाता है, बसों में भरा जाता है और यहाँ फेंक दिया जाता है। उसके बावजूद इनका हौसला टूटने का नाम नहीं ले रहा। आप कहाँ से आई हैं?
सर बिजनौर से आए हैं।
क्या नाम है?
रितु।
कब तक ये लड़ाई लड़ी जाएगी? मैं खुद हैरान हूँ कि कब तक लड़ेंगे आप लोग।
सर जब हमें ये उम्मीद है कि जब तक ये सरकार हमें नौकरी नहीं दे देती तब तक हम अपना धरना इसी तरह जारी रखेंगे।
आप कहाँ से हैं?
जालौन से कांति पाल।
क्या नाम है?
सर मेरा नाम नाज़मा है, मैं अयोध्या से हूँ। कल हम लोग वहाँ भाजपा कार्यालय पे गए थे अपनी मांग के लिए, तो वहाँ पुलिस की इतनी बर्बरता और इतनी बुरी तरीके से बहनों को, भाइयों को मारा गया है। मेरा पैर देखिए सर, इतनी बुरी तरीके से कुचला गया है और इतना पेन है इसमें, मेरे पीठ पे भी लगा है, हाथ पे भी लगा है और इतना गड्ढे में ढकेल दी है। वहाँ इतनी बुरी तरीके से घसीट घसीट के हम लोग को बैठाया गया और बैठा करके यहाँ इको गार्डन ला के छोड़ देते हैं। हमारी क्या गलती है सर कि हम लोग पिछड़े हैं, इसी वजह से इतने दिन से आंदोलन यहाँ बैठ करके कर रहे हैं। क्या हमारे माँ बाप हम लोग को पढ़ाने पढ़ाए हैं, लिखाए हैं यही दिन देखने के लिए कि वहाँ जाके धरना करो रोड पे बैठ के?
वोट बैंक की खातिर न सिर्फ पिछड़ा बल्कि पसमानदा शब्द भी भरपूर इस्तेमाल कर रही है बीजेपी, लेकिन पिछड़ों के साथ साथ जिस पसमानदा की राजनीति की बात करती है बीजेपी, उनकी भी स्थिति क्या है इन सरकारों में, और ख़ास तौर से बेटियों की स्थिति है।
मेरा नाम अर्चना शर्मा है, मैं अयोध्या से हूँ। हम लोग प्रतिदिन सब भाई बहन मिल के हर दरवाजे पे जाते हैं, लेकिन वहाँ पर सिर्फ सिर्फ हम लोग के साथ अन्याय ही हो रहा है, बर्बरता के साथ हम लोग को घसीटा जा रहा है, मारा जा रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा है। वहाँ के मंत्री लोग हमको ये कहते हैं तुम लोग शिक्षक बनने लायक नहीं हो। बताइए और कौन से एग्ज़ाम देने होंगे हमको कि हम शिक्षक बनने लायक नहीं हैं? वो कैसे नेता बन गए, पहले ये हमको बताएं। वो तो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं हैं हमारे हिसाब से, और हम इतनी डिग्रियां लेकर और बैठे हुए हैं और नियुक्ति पत्र लेने के लिए इतना संघर्ष कर रहे हैं, जो कि लिस्ट में हमारा नाम आया हुआ है, फिर भी यहाँ का प्रशासन, यहाँ के नेता, यहाँ के मंत्री सब के सब करप्ट हैं। हम यही कहना चाहते हैं कि हमको जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दें, और जब तक नहीं देंगे तब तक हम लोग ऐसे अनवरत धरने पर रहेंगे। अब चाहे मृत्यु हो चाहे जो भी हो जाए, लेकिन जब तक नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा तब तक हम लोग यहाँ से नहीं जाएंगे। घर से हम लोग ये कसम खा के निकले हैं।
सर नमस्कार, मेरा नाम लक्ष्मीकांत पटेल है, मैं मिर्ज़ापुर के ज़िले से आता हूँ। अनुप्रिया पटेल अपनी नेता जो बिरादरी की बात करते हैं, हमारे कुछ प्रतापगढ़ के साथी आशीष भाई से मिलने के लिए गए तो उन्होंने उन लोगों को जातिवाद संबंधी सूचक बातों से संबोधित किया, हमें बहुत दर्द हुआ। आज आपके सामने हम ये बयां करना चाहते हैं कि हमारा दिल इतना करुणा से, इतना पीड़ा से, इतनी दुर्व्यवहार से इतना पीड़ित है कि आज हमको माननीय अनुप्रिया पटेल जी को श्राप देने का मन कर रहा है कि आप हमारे बिरादरी के नाम पर कलंक हो। यह लक्ष्मीकांत पटेल मिर्जापुर से बोल रहा है, चुनार क्षेत्र से। उस भाग में हम लोगों ने किसानी कर करके दो पैसे बचा करके उस पैसे से पढ़ाई की है। अब आप समझ सकते हैं कि किसान, वो भी पथरीली भूमि का किसान कैसे गेहूं और चावल पैदा करता होगा। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि मैं उनको श्राप देना चाहता हूं कि जिस कुर्मी समाज के नाम पे आपने वोट लिया है उसकी हाय आपको लगे, उसकी इतनी हाय लगे कि आप निःशब्द हैं, नहीं बोल पाएंगे इसके आगे।
खैर, आपका क्या नाम है, कहाँ से हैं?
धन्यवाद।
मैं रामदयाल लोधी, जनपद चित्रकूट से।
रामदयाल लोधी।
हाँ, जनपद चित्रकूट से। मैं कहना चाहता हूँ कि वाह रे मेरे संदीप सिंह लोधी, जिस शिक्षा मंत्री पे आज गर्व होता था उस शिक्षा मंत्री के नाम पर आज मुझे आँसू आ रहे हैं, क्योंकि जिस माननीय कल्याण सिंह के आज पोते हो, उन्होंने वो कहा करते थे थप्पड़ मार करके जो आपका आरक्षण ले रहा है उसको छीन लेना है, लेकिन आज आप खून के आँसू रुलवा रहे हैं। मुझे नहीं, मैं आप कितनी डिग्री रखूं, मैं एमएससी केमिस्ट्री से हूं और यहाँ तक कि छात्र जीवन में मैंने राष्ट्रपति सम्मान से सम्मानित हुआ हूं। अब मैं कितनी योग्यता लूं कि आपके प्रदेश में, उत्तर प्रदेश सरकार में एक शिक्षक बनने के योग्य हो जाऊं। इतनी परीक्षाएं पास करके के मैं यहाँ आया और उस मेरिट में मैं यहाँ आ करके आज इस इको गार्डन में पिछले चार साल से सिर्फ एक नौकरी की तलाश कर रहा हूँ, क्योंकि मैं उस परिवार से आता हूँ जहाँ पर एक परिवार अपने चार वक्त की रोटी के लिए कहीं ना कहीं कमा कर खाता है। आप कब सुनेंगे हमारी वेदना और पीड़ा को? आप कब सुनेंगे? आप मेरे समाज से हैं, मेरा समाज आपको वोट दे करके वहाँ पहुँचाया है जिस परिस्थिति में आज आप मंत्री पद सुशोभित कर रहे हैं और सबसे शिक्षा विभाग के सबसे पद पर पदासीन हैं, लेकिन तब भी आप मेरी वेदना नहीं सुन रहे हैं। आखिर मेरे भाइयों बहनों का क्या दोष है कि आप इस परिस्थिति में हम लोगों को डाल दिए हैं कि आज हमें खुले आसमान पे रोने के सिवा, सोने के सिवा कुछ नहीं बचा है।
मन में इतनी वेदना होने के बावजूद न सिर्फ आंदोलन चल रहा है, बल्कि पिछड़े दलित नेताओं को लगातार झकझोरने की कोशिश भी की जा रही है कि कम से कम कुछ नहीं तो अपने वोट बैंक की खातिर ही सुन लो। लेकिन इस रात की सुबह कब होगी मैं नहीं कह सकता, लेकिन इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि मैं लगातार कवरेज कर, करते करते थक गया हूँ, लेकिन ये लोग आंदोलन करते करते नहीं थके हैं। निश्चित रूप से उम्मीद पर दुनिया कायम है। इन लोगों को उम्मीद है तो मुझे भी उम्मीद है कि कभी ना कभी ये गूँगी बहरी सरकार भी ये समझेगी कि ये तमाम जो चेहरे हैं ये इनके लिए नासूर बन जाएँगे या गले की हड्डी साबित होंगे। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान। धन्यवाद।